Elite Study platform पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे तीन नई एडवर्टीजमेंट आउट की गई है Himachal Pradesh public service commission Shimla के द्वारा। जानेंगे कौन कौन से सेक्टर में कौन कौन सी वैकेंसीज निकाली गई है। संपूर्ण जानकारी के लिए आपको वीडियो अंत तक देखना होगा। सबसे पहले डिस्कशन कर लेते हैं नेम ऑफ डिपार्टमेंट है फिशरीज, जिसमें असिस्टेंट डायरेक्टर ऑफ फिशरीज के दो पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। दोनों पद यहाँ पे रिजर्व है। पहला पद आपका unreserved for barred of ex serviceman के लिए रहेगा। दूसरे पद की बात करें ओबीसी ऑफ एचपी के लिए बैकलॉग कोटे से निर्धारित किया गया है। क्लास टू का इस वैकेंसी के लिए दर्जा रहता है अठारह से पैंतालीस वर्ष के बीच में आपको आयु सीमा होनी चाहिए। मास्टर डिग्री सिन आपने जियोलॉजी किया है या फिशरीज ऑफ रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या फिर associate diploma of the central institute किया है तो आप एलिजिबल है। या आपके पास minimum three years experience in management and development of fisheries है तब भी आप एलिजिबल है। या बीएससी जूलॉजी आपने किया है या फिर minimum five years experience in management and development of fisheries है तब भी आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है। देखिए तीनों एडवर्टीजमेंट की पहले हम बात कर लेंगे, उसके बाद आपको बताएंगे कब आप उसके लिए जो अंतिम तिथि है उस तक आपको आवेदन करना होगा। तो आगे बढ़ते हैं दूसरी एडवर्टीजमेंट की तरफ। दूसरी एडवर्टीजमेंट में हमें मिला एमपीपी एंड पावर यानी एचपीपीसीएल में assistant engineer executive trainees mechanical mechanical की छः वैकेंसीज है। देखिए चार वैकेंसी यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी की है, एक एससी को दी गई है और एक इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए दी गई है। इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो फुल टाइम डिग्री किया होना चाहिए आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग में या फिर एमटेक मैकेनिकल या post graduate diploma in hydro power plant engineering etcetera यदि आपने किया है, इससे संबंधित क्वालिफिकेशन है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं एमपीपी एंड पावर यानी एचपीपीसीएल में assistant engineer executive trainee environment के दो पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। दोनों पद अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है। अच्छी खासी तनख्वाह भी आपको यहाँ पे दी जाएगी, सोलह हज़ार छः सौ पचास से उनतालीस हज़ार एक सौ और अट्ठावन सौ रुपये यहाँ पे ग्रेड पे का प्रावधान है। यदि आप इसमें देखेंगे तो बी टेक किया आपने, बैचलर इन इंजीनियरिंग आपने इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग, इन्वायरमेंट साइंस या bachelor engineering with one year PG diploma in environment with at least 55% marks के साथ में आपने किया है तो आप एलिजिबल है। तो यहाँ पे आपने देखा तीनों तरह की वैकेंसीज के बारे में आपको बताया गया। अब आगे चलते हैं कब तक आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है पच्चीस जून दो हज़ार इक्कीस तक ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से पहले पहले आपका आवेदन सबमिट हो जाना चाहिए, तभी उसे कंसीडर किया जाएगा। तो जल्दी से आप अप्लाई कर दीजिएगा और नियमित रूप से अपनी पढ़ाई जारी रखिएगा। Elite Study कोरोटिन वेबसाइट पे जाइए, बहुत ही महत्वपूर्ण किताबें आपको मिल जाएगी।
देखिए, आपके साथ सच्चे दोस्त और ये जो किताबें हैं आपके सच्चे दोस्त की तरह आपका काम करेगी। लाखों रुपए की कोचिंग के ऊपर से अच्छा है कि आप कुछ अच्छी किताबें अपने पास रखें। तो Elite Study टीम के Current Affairs है, प्रीवियस सॉल्व पेपर की किताबें हैं और भी हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन, हिमाचल प्रदेश के सामान्य ज्ञान पर आधारित बहुत ही अद्भुत किताब है। दस हज़ार प्लस प्लस का क्वेश्चन बैंक इस किताब में अवेलेबल है। इसके अलावा और भी नवीनतम किताबें आप हमारे वेबसाइट में जाके एक बार एक्सप्लोर कर सकते हैं। हाल ही में नई पेशकश के तौर पे हमारी टीम आप लोगों के लिए लेकर आई है हिमाचल प्रदेश प्रशासनिक सेवाओं की कोचिंग आप घर बैठे एक एप्लीकेशन के माध्यम से कर सकते हैं। आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और वहाँ पर टाइप करना है Elite Study एजुकेशन। जब आप पे टाइप कर लेंगे तो यहाँ पे आपको 10 वर्षों के सॉल्व्ड क्वेश्चन पेपर डिस्क्रिप्शन के साथ में मिलेंगे, मॉक टेस्ट मिलेंगे, कंप्लीट सिलेबस पैकेज और Current Affairs मिलेंगे 15 महीने के। ये सारी की सारी चीज़ें आप महज एक छोटी सी कीमत देके परचेज कर सकते हो। तो जल्दी से आप विजिट कीजिएगा गूगल प्ले स्टोर और Elite Study co dot in website को। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.